बुन मॉनिंग, सो नीट का इर्जैम हो गया है और मेरे काफी क्लाइन स्टूडेंट जो कहते हैं सर आपने अपना नीट का अनलेसिस, कट आफ का अनलेसिस नहीं डाना और देखें मैं आपको सच बताता हूं कि ना बच्चे आते हैं भार लास्ट यह भी हुआ था कि फिजिस का वेपर बहुत बश्चिन था लेकिन एक नहीं दो नहीं तीन बच्चों यह तो पूरे सेवर टून्टी आ गए थे और मैं में है समझाता हूं कि वह जो 650 पलस वाले बच्चे है ना उनको थोड़े से मुश्किल या थोड़े सांसे फरागनी पड़ता और फिर अब अब अवरॉल देखें तो इस बार में चल रहा है कि बागी सब ठीक था निया थोड़ा सा गुमाव पेपर था कुछ बच्चे कह रहे हैं लेकिन इस बार तो सभी वेश्ट का एक्जाम, जेएक एक्जाम में बहुत बड़े हैं इन इसम को कंड़क्ट कर रहाने के लिए कम से कम दो से थाई मेने कि दो त्यारी लगते हैं इस तुमिया ओपको इतने सारे सेंटर चाहिए हों सेंटरों पेपल कराने हैं और यृष्टर का मैं किस्ता सुनां हूँ ज की शब्द नहीं बोले थे पर उनका कहने मतलब यह था कि अगर पंदर लाग बच्चों के अंदर अगर पच्छिस जार का भी नुक्सान हो या तो क्या करें और यह कहें कि पल्ला चाट दिया ऐसी वह महरास्थे में दो बच्चों के साथ हुआ था कि बिचारे एकी क्लास में हुआ है यह थे एक पास सेट अधाए था अंसर की सैट की अंचरशी चीट एक बाट तोनों ने इमेजेट्ली एक्शं बोल दिया कुछ नियुको लुट गए अंटीमेर्डनी बंढे ली कुछ नियुआ है तो यह जो गंगा-नगर वाला इस्यू सामने आ रहा है जिए कि ए लंगानेगर वाली बात है जैसे मैंने कहा था कि 100-200 अगर 500 बच्चों को सफर भी करना पड़ या तो सुप्रियूंग को कुछ नहीं करने वाला लास्टेरी पहले यह वा था कि कुछ बच्चों का दोबारा एक्साम होगा इन दो बच्चों का यह तो कह रहते हैं पर नहीं ल लगा लिए उतने ही आने वाले हैं एक्जैम दोबारा होना और सब होना नहीं होने वाला इस बार नवंबर से बैट चादू करना ही करना है जो लास्ट यह बहुत लेट हो गया था जैनले तक ही जिए था बट इस बार अगर ऑगस्ट के फस्ट दीग तक में रिजर्ट ला चाहिए और फिर क्रास से स्टार्ट हो चाहिए ज़ी जिए नवंबर तक तो यह है जो फ्लो चलेगा नीट का कट ओफ की बाद जाए हम सभी जानते हैं फॉर्म तो खिया सारे ठारालाग लोगों ने भारा था अपीयर कुछ तग्रीबर सारालाग लोगों ने भारा था जिस दीएस्ती हों किसी फिसी परसेंटाइब फार्ति पर्सेंट पासिंग होता है तो आप मान पेचले जिए इस हम सारे नोग लोग लोग लाग बच्छे करीब चे बास करेंगे और मैं मान कि चलतूं कि नहीं नॉमल कर बंता है तो कुछ ए तो कुट अगर एक लाग बच से जादा फरक निंग पड़ेगा और तीन चार नंबर अपसाइड पर इसलिए होता है कि दिए हर साल बच्चों की मेहनत बढ़ती जा रही है इस बात पर ध्यान कीजिए तो कट आफ क्यों बढ़ रही है कि एक तरह से हर साल सिर्याइज बढ़ते रहते हैं किसी बेंटरस टेस्ट में तो शायद चार साल मेले किसी दी सोचा था की नीट में कोई 720 में 720 में लाया गाए लास्ट या तीन मच्चे लाये हैं लागे तो ये उसके जाँ से कट आफ अपर जारी है कि एवरेग बच्चे की मेहनता है वो परती जाली है और बहुत ज़ादा फ्रगने पड़ेगा I think अगर 138 कटाउफी जदल कैटेगरी तो 145 पचास तक पकड़ लीजिए और कैटेगरी के लाप उसी हिसाब से 122 पकड़ लीजिए सबसे बड़ा जो मुझे इशू लगने वाला है फिलाज सीट अबाओ 91,000 है अफकोर्स हरसा सीटे एट होती है मान के चलते है 91,000 हो जाएगी कुछ गवर्मेंट बढ़ेंगी कुछ प्रेवेट बढ़ेंगी गवर्मेंट तो कोई छोड़ता नहीं है तो गवर्मेंट के जो क गवर्मेंट के और इंडिया कुछता में जर्नल कैटेगरी ओबी सी डवलो इसके लिए अराउंड 599 गिर गई थी फिर सी की तो काफी नीचे थी और स्टी भी और नीचे थी वो डेटा मैं आपको डिस्रिक्शन में दे दूँगा अब जो दो एहम मुद्धे इसके लिए म अधिया थी तरह आप तीन सो नंबर वाला प्रेवट कॉले में जाएगा उसे फीस आदी हो जाएगी यह तो पहले से इकलेर हो जाएगा कि फ्रेवेट में शीट थी और जस्टो टेलियो कि अधी पी जब अधी जब आफी जिगा पर है तो अगर आप सौंथ में जाते हैं नौर्थ में तो हरियाणा में कहीं बन भी नहीं है पंजाब में जैसे प्रेवट कॉलेजिस में फीस आदे तीन लाख रूप है तो पहले सब्सेडाइज दे तो और से खंचा करेंगे पर तिलंगाना साइट पे अंध्रा साइट पे तरमिलाडू साइट पे वेस्ट में ग अजयाडा में था ना उत्रा उत्राखन में भी था कि उत्राखन के दो भी सहल को 40% आफ मिलते लिगी था सरकारी फीस महां सकती है लूप भी नहीं था बिहार में नहीं था इन जगह जाएगो डेफिनिली डीम्र में नहीं था तो डीम्र उन्वर्सटीज की वजो एक 8500 अब फिफ्री के बराबर हो गई वो जो 595 नमर वाला है जिसको सीट नीम मिली और इंडिया कोटा वे रही तकर मांगे चलते कि 599 वास लिक टॉफ तो मैं ज़ल के टेगरी का बच्चा हूं दिली का 597 ना मुझे दिली में मिली ना मुझे भार मेली लोकल दिली तो में पता नीचे रहती है अब मैं 598 का बच्चा हूँ तो मैं तो ले लूँ हो ना कि एमसी बनी बाल वाली वो सीट जो सकारी के भाव मिल रही है समझे है बात को तो जो सबसे बड़ा फैदा होगा वो मिले होगा वे देली हर्याड बिहार के बच्चों को जिनकी खुती कट आफ बह चार स्टेट के थे खा जाएंगे और अगर मंत्य पर्देश के थे या महलास्टर के थे तो आपको पहले वे 570 या साथ मिलावत सरकारी आप वह ले लेंगे तो उस रेच के दिली हर्याडा बिहार के बच्चे राइस्ठान के बच्चे वह सारी प्राइबर सीटे खतम कर द कि एक और बड़ा इशू और आप सब को ध्यान देना चाहिए वो है कि खासकर जब हम त्यारी करते हैं डिया कि एक सेंग्मेंट है अब आप मांके चलिए कि तग्रीबन लास्टियर तीस अजार बच्चे भाहर पढ़ने वे थे तो उक्रेइन का इशू हो तो सब को बता है पर एक और बड़ा इशू था जो मैं आपको याद देलाता हूं तो एक गैजट है था लास्टियर अठारा नमंबर दोजार इंटीस को जब दोजार इंटीस का डिमेशन प्रोसेस खतम हो चुका था कि भी आज के बाद जो एमीवेस करने चाहेगा उसके उपर ये रूल ल तो कई कंट्री ऐसे जो टोटल पांच साल पढ़ाती थी तो सब चेंज कर लिया उच्बे के असान के रिगेशन कर दिया चलो तो कोर्स को बढ़ाना हम लोगर सिरफ पांच ये बाते थी एंजन सी की आट लाइन में जिसमें तो भई है कि मैं सबसे खतना ग्लास में बोलू चाहिए चाहिए चलो फिलिबीज ने देदी, बगनादेश, चाहिना, एक जागिसार करीस्तान सब ने देदी, युकरेय नक्षया भी देदेगा, ये सब भी हो गया, सेम जगा पर आप लोटेंश्या पर आप मौन्टिव करनी है, कर लिजी, हॉस्पिटल और कॉलिज सेम होना चाहिए वह भी मैनेज हो गया बट एक और क्लॉज है जो अभी तक सुलूशन नहीं हुआ है कि आप अपके बाद अगर आप 2022 बैस से जा रहे हैं तो आपके पास उस कंट्री में प्रेक्टिस करने का लाइसन्स होना चाहिए कि अगर मैं मुझबेकेसान पढ़ने जाहूं मैं रश्या पढ़ने जाहूं तो चाह में रश्या मी अपना क्रेनी खोल सकता हूं चार दिन के लिए आपको खोलना नहीं है बड़ ये कागच आपको देना पड़ेगा इंडिया में वापास आगे तब ही आप नेस्ट के सब्सक्राइब को बता रहा हूं कि as we speak today जैसे कहते हैं कि 20 जुलाई 2022 इस क्लाउस को अभी तक NMC नहीं अटाया है काफी जो बड़े-बड़े एंडिया सब्सक्राइब के कॉंट्रेक्टर थे इक्लूडिंग अस हमने मिलके केस डाला वे सुप्रीम कोट में लेकिन अभी त होता ही नहीं है पढ़ाई कीजिए और आप चाहे तो क्लेरी खोल लीजी अब इस चीज को NMC एसेप्ट करेगा कि नहीं करेगा कि NMC नहीं बुला है मैं तो 500 पेपर चाहिए तो बहुत बहुत देखिए इसके मत बिल्कुल ऑप्शन नहीं है मैं कहीं लोगों से बिलता हूं कि डॉक्टर ही बनना है एक क्रोड का बजट लिए इंटिया के प्रिवट कॉलिशी फीज देने का 20-25 लाग का ही बज़ता है डॉक्टर बनाना है तो चलो सर अभी भेज द हैं जिस कंट्री में यह अलाव हो रहा है और फिर वापस आके हम देख लेंगे हैं नमसीर से केस कर लेंगे यह कर लेंगे वो कर लेंगे और किसी तरीके से निकल जाएंगे ठीक हैं लेकिन काफी लोग ऐसे हैं जो जड़से बहार जा रहे थे और लिए 40-45 लाग खर्च कर रहे थे अच्छी कंट्रीज में जाके फिलिपीन्स में चाइना में या नेपाल में और आप वह सोच रहे हैं कि नहीं भाईया हम जोर मार गया ना दो ही बच्चे आचकर इंडिया में ही उसा देते हैं प्रेवट में विच मींज पांसो पीस नंबर वाला बच्चा चार्स राइट तो अब यह सोच वह तो तीन सो नंबर वाले लोग हैं ना दोसो नंबर वाले लोग हैं उनके लिए काउंसलिक प्रॉसेस बहुत टाफ होने माली है तो कि यह तीस हजार में से अगर पांच जार बच्चे भी कॉंपटिशन में आ जाते हैं मैं मान के चल्णों कि त आख बंद करके 10,000 बच्चे भाहर चले जाएंगे कि देखी जाएंगी 10,000 बच्चे छोड़ी देंगे या ड्रॉप करेंगे दुबार बढ़ेंगे लेकिन अगर 10,000 बच्चे पेड़ से हैं रिजाड कर लिया कि हम लोन लेकि ये कर ये को करके भी बच्चे को पढ़ाएं तो ये सब फिर इंडिया के फ्राइवेट कॉलेज ये कॉम्पटिशन में आपके साथ आजाएंगे तो चाह इस बाद 200,500 नमर वाले को सीट नहीं मिलेगी देखे मिल सकती है लेकिन जो लास्ट ये चलता था नो उसलिए मैं मुझ से फोल करते हैं लोग सब यूपी में इस इस फीस नहीं बढ़ा ही नियुपी नियुपी चलता से उड़िया और ये जो उसक्राइब दो है न इस प्राइवेट सीट बिलना मुश्किल होने वाला है आपको इस प्रेड करना पड़ेगा अपनी ऑप्शन को इंडिया में अगर धाजा स्टेट ओपन है भार के रहने वाले हर्याना के रहने वाले तो खाली अपनी स्टेटिबे अपलाई करतें इस बार बहुत मेहनत करने पड़ेगी और शायद आपको प्रफेशनल काउंसलर के जरुत पड़ेगी ही पड़ेगी जो लोग आज तक भी बिना काउंसलर को हैर की अपना काम चला लेते थे यह मेरी अपील है सबको यह मेरे टिप्स है सबके लिए रिजल तो आई जाएगा तू वीक्स में और लेकिन यह दो दो दोनों चीज़िए हैं तो में मानूमी हम सुबेश आप उसमें डील करते हैं और एनमसी बाला रूल भी देखो जब कौंसली स्टार्ट होई उससे पह पहले होता था क्योंकि तब कॉंपेटिशन होता था कम नंबर लेकिन पैसे वाले बच्चे फिर कॉंपेटिशन हड़ गया तो लास्ट यह तक भी ऐसा हो रहते हैं कि एक सुबसे नंबर भी हैं तो इंडिया किसे बोने में आपको अमीबेस मिल जाएगा अगर आप कोई भ पहले से बहर रखे हैं तो यह सब चीज़े देखते हुए आगे पड़िये एक्षे लीजिए हमारी सर्वेसे हमारी मदद चाहते हैं डिस्रिप्शन में भी नंबर लिखा होता है मेशा 96433-62320 कॉल कीजिए मेरे साथ एक कॉल फिस कीजिए दा कॉल विल कॉस्ट यू 5,000 पीस और मीटिंग ऑफ 30 मिनट्स 40 मिनट्स and then we decide कि आपको हमारे कौन सा पैके सूट करेगा हमारे पैकेज 30,000 से लेकर 1.5 लाग तर जाते हैं depending upon हमें आप ले कितना काम करना है तो अगर मुझे आपके लिए 1.5 लाग का काम करना है तो तीर जार लेकर मजा नहीं आता है काम म अथना एनर्जी है फोकस नहीं जाता है और तीर लाग लेने का हमें कोई शौग नहीं है क्योंकि अगर बेफ़जूल का पैसा भी कहते हूं हमें नहीं बसता है तो अगर आपका 30 लाग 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 काम है तो अब जबरस्ती कस्टमर बनाने के लिए 30,000 में हां नहीं बोलते हैं कि हमारे कुछ रसूल है क्योंकि जिसका भी काम करते हैं बिल्कुल बेस्ट पर्फेक्टली अच्छे से करना चाहते हैं धन्यवाद, have a nice day, bye bye